अध्यान की जो मुख्य बिंदू है वह है इलेक्ट्रान की शमाने पर चेक्ट क्या होती है इलेक्ट्रान का जो विश्ष्ट आवेस होता है इसका निर्धारन किस ने किया और इबाई एम कमान कितना होता है इलेक्ट्रान का दर्बमान क्या होती है उस पर कितनी आवेस होती है इलेक्ट्रान ओल्ट क्या होता है इसके बारे में अध्यान क्या जाएगा तो हम सबसे पहले ले देते हैं कि इलेक्ट्रान का समाने पर चेक्ट क्या होती है इलेक्टरान का समाने परचे तो इलेक्टरान के समाने परचे के बारे मिंनthought जानते हैं कि हमारे पास जड़ी हम रिषायन की बात करें तो किसी भी तत्वा के एक पर्मानू होती ही उस पर्मानू के नाभिक में क्या उपस्थीत रहती है जैसे हम देखें कि हमारे पास एक परमानों का नाभीक है ये और ये जितने भी दीछ रही है ये इसके बायक अख्च होती है तो प्रमानों के नावेक में हम देखते हैं, फोट्रान और न्यूट्रान उपस्थित होती है, और इलेक्ट्रान जो होती है, यह भी नकक्चों में क्या करता है, चक्कर लगाते रहता है, चलिए हम इसको इसे प्रदासित करें, तो यह भी नकक्चों में क्या करती है, चक्कर लगाते रहती है तो यह इस इलेक्ट्रान को हम कहते हैं बद्ध इलेक्ट्रान के नाम से इसको जाना जाता है बद्ध इलेक्ट्रान कहते है इस इलेक्ट्रान को यदि किसी भी विधी के माध्यम से उर्जा दे दिये जाए तो यह इलेक्ट्रान क्या करती है उस उर्जा को आ तो इस प्रकार के इलेक्ट्रान को हम कहते हैं फ्री इलेक्ट्रान या मुक्त इलेक्ट्रान के नाम से उसको जाना जाता है और यही मुक्त इलेक्ट्रान जो होती है परमानू या अनू की जो रसायनिक गुन होती है उसमें काम आता है और जितने भी इलेक्ट्रानिक उपकरन होती है चाव रेडियो हो ट्रांजिस्टर हो घड़ी हो कैल्कुलेटर हो कंप्रीटर हो जो भी इलेक्टानिक सिस्टम है उस सारी इलेक्टानिक जो समान होती है उन समान में या उस प्रकार की यहाँ पर नाभीक में प्रोटान और न्यूट्रान है यदि इसकी हम द्रभ्यमान की बात करें तो यहाँ पर लिख सकते हैं न्यूट्रान का द्रभ्यमान नियर इक्वल टू यह आ जाएगा 1.67 दसकगात रीन 27 किलोग्राम दाप्त होती है तो इस तरीका से हम न्यूट्रान, पोट्रान और प्रिष्ट पर गती करने वाले जो इलेक्ट्रान होती है उस पर कितना आवेस होता है उसकी द्रभ्यमान कितनी होती है यह सारी चीज़ें इलेक्ट्रान के समाने पर चेक अंतरगात देख सकते हैं अब इसमें एक दूसरा बिंदू है इलेक्ट्रान को जो विशिष्ट आवेस होता है उसका निर्धारं किस नहीं किया और वह क्या चीज़ होती है तो इस पर जो आवेस की उपस्तिती है यहाँ पर इलेक्ट्रान का जो आवेस जिसको हम E से प्रदाशित कर रहे हैं चुंक एक विशर्जन नली लिया और उस विशर्जन नली में इलेक्ट्रान की उपस्तिती का पता लगाया कि इलेक्ट्रान वास्तों में कैसे उत्पन होती है और क्या चीज़ होती है उस पर जो आवेस का जो निर्धारन करना था उसको दूसरे वे ज्यानिक ने देखा और उस द ऐसे हम क्या करते हैं, जो इलेक्टरन का द्रब्मान काटनी होगी, यह भी निकलती हैं, उससे हम क्या कर सकते हैं, इलेक्टान का जो दर्बमान होता है उसका निर्धारन किया जा सकता है ठीके तो यहाँ पर हम यह यद्धन करेंगे कि E by M का मान कितनी होती है और जेजे थामसन की प्रायोगिक विधी क्या है इलेक्टान का विस्ष्ट आवैस E by M का निर्धार तो E by M का निर्धारन करने के लिए विध्यानिक जेजे थामसन ने देखा इसमें इलेक्टान के विस्ष्ट आवैस अर्थात इलेक्टान की जो आवैस होते है और उसके दर्बमान होती है इसके अनुपात को हम क्या कहते हैं इलेक्टान का विशिष्ट आवेस कहते हैं और इस इलेक्टान के विशिष्ट आवेस का जो मान होती है एक नियत मान होता है और इससे हम क्या कर सकते हैं द्रभ्यमान का निधारन कर सकते हैं ठीक है तो इसका जो मान निकलेगी वो सभी प्रकार की जितने भी तत्व होगी और उस तत्व से जो इलेक्टरान टापत होगा वह सभी इलेक्टरानों के लिए इसका मान क्या रहेगी सर्वसम रहेगी मतलब सभी इलेक्टानों के लिए सभी प्रकार के इलेक्टानों के लिए उसका मान क्या रहेगा बराबर रहेगा नियत रहेगा इसको हम कहते हैं इलेक्टान का विशिष्ट आवेस तो इस इलेक्टान के विशिष्ट आवेस का जो प्रयोग है या इसका निर्धारन कनी की ज तूल ले होता है पहला पाइंट हम ले सकते हैं जतिमान तूले होता है और दूसरी बात हम इस में ले सकते हैं कि इलेक्टरान का जो आवेस होती है वह चूंकि रिनात्मा का आवेस वाले होता है तो महाँ पर यह का सकते हैं कि इलेक्ट्रान आविसित्कन होते हैं इलेक्ट्रान आविसित्कन होते हैं जो चुम्बकी छेत्र और विद्दुद छेत्र हैं चेत्र और विद्दुद छेत्र से विक्षेपित हो जाता है विक्षेपित हो जाता है तो ये दो तथ्य हैं EYM के निर्धारन करने के लिए विसित्टा आविसित्कन ग्याद करने के लिए ये दो यहाँ पर बिन्दु दी गई इसी बिन्दु के अधार पर EYM के निर्धारन किया जाएगा गतिमान, इलेक्टान, विद्दुध धारा के बराबर होगी, उसकी तुल्य होगी और दूसरी पाइंट यह करता है कि इलेक्टान आवेशितकन होते हैं जो विद्दुध छेत्रा और चुंबकी छेत्रे दी हम लगाते हैं उसके द्वारा क्या हो जाएगी, वह विक्षेपित हो जाएगी तो इब आई एम की निरधारन करने के लिए इसकी जो सरचना है उस सरचना को देख लेते हैं, इस सरचना में इसकी जो चित्र होगी इस चित्र की हिसाब से उसमें क्या-क्या बिंदु होती है उस बिंदो के अधार पर यहां पर हम वर्णन करते हैं तो सबसे पहले हम देख लेते हैं उपकरण की सरचना उपकरण की सरचना में अभष लेट पर हम अभष लेख लेखे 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 । शर्चना में वर्बशी लेखेर की सरचना अभष लेखे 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 यह कैथोड है इसको हम कहेंगे विसर्जन नली और यह होगी एनोड यहाँ पर एक सवाई धातों की दो प्लेटे हैं यहाँ पर जो लगा रहे हैं इसको हम कहेंगे विद्धूत चेत्रे हपस लगा रहे हैं और यहाँ से लगाएंगे चुम्ब की चेत्रे यह एक परदा है अब इसको हम एक्स्प्लेंड कर लेते हैं या इसको वर्णन कर लेते हैं इसमें है क्या क्या चीजे तो इस उपकरन में हम देख रहे हैं कि एक विसर्जन नली है और इस विसर्जन नली में सुन्य दसमला सुन्य एक मिलिमीटर जो पारे की दाब होती है उस दाब पर गैस भरा रहता है कैथोड और एनोड की बीच का जो विभांतर होती है इसको हम रखते हैं 10 किलो ओल्ट से 15 किलो ओल्ट की बीच में रहता है कैथोड और एनोड की बीच का विभांतर है ठीक है यहाँ पर इस विशर्जन नली के जो लास्ट वाले जो बिंदू है उस बिंदू पे एक परद लगा हुआ है और इस परदे में एक प्रदिदिप सिल्पदार्थ जो जिंक सलफाइड होती उसका लेप कर दिया जाता है यहाँ से जो निकने वाली जो कैथोड कीरने है उस कैथोड कीरने सरर रेखा में गती करते हुए परदे की बिंदू पीपर जाएगी ठीक है पीपर जाने के बाद में यह दिवा चमक उत्पन करता है ठीक चमक उत्पन करने के बाद में यह इसी रेखा पर क्या करते रहेग और जो cathode किरने जो चल रही है उस cathode किरने के लंबवत एक विद्दू छेत्र यहां पर लगाया जा रहा है तो इस तरीका से हम दो छेत्र इस पर लगाते हैं विद्दू छेत्र और चुंबा की छेत्र तो यह हो गए इस उपकरण का वर्नार यहां पर यह प्रेनोट यह जो दीख रही है यह cathode है और इस प्रकार की नली या सराचन होती वो क्या होती एक विसर्जन नली होती है cathode किरने के कारण electron की उप्रस्थिति का क्या लगाया गया पता लगाया ठीक है और इसका पता लगाने का जो मुख्य काम था वो किसके द्वारा किया गया था जे जे थामसन के द्वारा इसको किया गया था अब इसमें इसकी जो सिध्धान जो देखेंगे वो सिध्धान दो बिंदो पर अधारित होती है पहला बिंदू हम देख चुके हैं कि गतिमान जो इलेक्टान होती वाक्या होती विद्धु धारा के बराबर होती है विद्धु धारा के क्या होती है तुल्ले होती है दूसरा बिंदू हम क्या लिये थे कि विद्धु छेतर या चुम्ब की छेतर के द्वारा चुंकि आवेशित कंठोंती इसकारण वक्या हो जाती है विख्षेपित हो जाता है ठीक है? तो यही दो सब्सक्राइब यहां पर इसके सिद्धान्त का निधारन कहेंगे तो सिध्धान पर हम ये देख रहे हैं कि जब यहाँ पर कै THORED किरने पे कोई भी छेतर यहाँ पर नहीं लगाया गया है दो छेतर यहाँ पर लगा रहे हैं एक विद्धु छेतर दूसरा क्या है है? चुम्बा की छेतर थीम्बा की छेतर है ठीक है ना Catholic की जो निकर रही है, वहाँ धनATT की वर क्या कर दी है, आकर्शित करती, यहाँ पर ये plus है, इसको हम plus कर देते हैं, इसको हम कर देते हैं, minus, ठीक है, तो फदे के बिंदु तकरा रही है, बिंदु Q पर चले गया, यह सिदीर एक हमी न जा करके, विक्षेपित हो गया, विद्धु छेत्र के कारण और Q बिंदु पर चले गई, ठेक, ठेक, उसी तरीका से यदि हम चुम्बकी छेत्र अप्लाई करें हैं, चुम्बकी छेत्र आरोपित करें, तो जो इलेक्टरान पुझ निकल रही है, कैथोड किने जो निकल रही है, वह प यहाँ पर जो आ रहा है, इलेक्टरान को जो विक्षेपित हो रही है, एक प्लस की और दूसरी क्या है, माइनस की और, तो दोनों छेत्रे दी एक साथ एपलाई किया जाता है, यह एक साथ आरोपित क्या जाता है, तो वहाँ पर इलेक्टरान को जो विक्षेप होगा, वा क कर्शित हो जाती है और यह दोनों चेत्र एक साथ लगाते हैं तो वह क्या हो जाएगी दोनों का विक्षे सुन्य हो जाएगा दोनों एक दूसरे के प्रभाव को क्या कर देगी निरस्ति कर देगी ठीक है तो उस इस थिती में हम यह कर सकते हैं कि विद्दुद चेत्रे के द् की मान्ते मान के चलते हैं एस इलेक्ट्रान का आवेश बेंक also कि और द्रब्यमान कि करुएं技 वेग वेग से क्या कर रही है गती कर रही है तो जु मखें है विद्धूत चेत्र की तीवरताAh को हम ए मानते हैं, विद्धूत् चेत्र की तीवरताः यह क्या हो जाएगी, सबस्ताइब क्या होगा हूगता है विद्द्ध छेत्र के द्वारा लगाया गया बल ये क्या हो जाएगी E e जहां पर e इलेक्टरान का आवेस है और ये कैप्टल e जो ले रहे हो तिया चीज है विद्दू छेत्र की तिवरता है ठीक इसी प्रकार चुम्ब की छेत्र के द्वारा लगायागा बल क्या हो जाएगा पुना चुम्ब की छेत्र के द्वारा लगाया गया बल ये क्या हो जाएगा E V B जहाँ पर B चुम्बके छेत्र की तिवरता है E इलेक्टरान का आवेस है और V क्या चीज है इलेक्टरान का वेग ठीक है अब हम यहाँ पर यह देख रहे थे कि जब दोनों छेत्र एक साथ आरूपित किया जाता है तो इलेक्टरान का जो विक्षेफ होगी वह विक्षेफ कितना होगा सुनने होगा ठीक है ना तो वह प्लस की विक्षेफ होगा और नहीं माइनस की विक्षेफ होगी उस इस थीते में दोनों बल आपस में क्या होगा बराबर होगा ठीक तो दोनों बल आपस में बराबर होगी तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं अता E E बराबर E V V यहाँ से E और E कैंसिल तो वेग निकल गया E बरटे V इसको हम समय करें एक मानके चलते हैं दूसरी स्थित्य हम यह देख रहे हैं कि कैथोड और अनोड है उसके बीच में यहाँ पर कितना भाँतर लगाया गया था 10 किलो ओल्ट से 15 किलो ओल्ट के बीच में यहाँ वेभांतर आरोपित की जाती है तो यदि हम विभांतर को V से प्रदसित करें यदि विभांतर V हो ठीक है तो उस इस्थिती में कैथोड की इस्थिती उर्जा, इस्थिती उर्जा का मतलब क्या होती है इस्थिती के द्वारा उत्पन उत्वान उर्जा कहते हैं इस्थितिज उर्जा कहते हैं ठीक उसी तरीका से गती के द्वारा उत्वान उर्जा कहते हैं गतीज उर्जा कहते हैं ठीक है तो यहां पर कैथोड जो प्लेट है यहां से क्या हो रही है कैथोड की निकर रही है तो यहां पर क्या होगी कैथोड की स्थितिज उर्जा होगी ठीक है और एनोट के पास पहुचा तो ये कैथोड की ने गति करके यहाँ पर पहुची तो एनोट पर क्या हो जाएगा उसका गतिज उर्जा हो जाएगा ठीक है तो कैथोड की स्थितिज उर्जा क्या होगी यदि भी भांतर भी हो तो कैथोर्ट की स्थितिज उर्जा कैथोर्ट की स्थितिज उर्जा कैथोर्ट की स्थितिज उर्जा कितनी होगी E, B के बराबर होगा ठीक है उसी तरीका से चुंकि इलेक्टान का द्रिवमान कितना माना गया था A माना गया था तो एनोट पर उसकी गतिज उर्जा कितनी हो जाएगी तथा एनोट पर इलेक्ट्रान की गतिज उर्जा एक बटे दो एम वी का वर्जा दोनों आपस में क्या होगी बराबर होगी कैथोट की इस्तिती जूड़ और एनोट की इस्तिती जूड़ दोनों आपस में क्या ले सकते हैं बराबर ले सकते हैं तो यहाँ पर हम लेंगे ए वी बराबर एक बटे दो AIM V का वर्ग ठीक है यहाँ से इनको हम सरल करें तो यह ले सकते हैं कितना 2EV बराबर V का वर्ग ठीक है और आगे इसको हम सरल करें तो यहाँ से निकाल सकते हैं E by AIM यहाँ से E by AIM निकल जाएगा तो यह कितना बचेगा V स्क्वेर बटे 2V V स्क्वेर बटे 2V ठीक है समीकरन नमबर 2 समीकरन 1 और समीकरन 2 से वेग निकला हुआ है E बटे V यहाँ पर वेग दिख रही है तो यहाँ पर वेग कमा रख देंगे तो समीकरन 1 और 2 से E by AIM कमा निकल जाएगा E by AIM बराबर यहाँ पर V स्क्वेर है तो यहाँ पर क्या हो जाएगी E का स्क्वेर बटे यहाँ पर कितना दिया है 2V और यह हो जाएगा B का स्क्वेर इसको हम कर सकते हैं समीकरन नमबर 3 तो यह जो समीकरन 3 जो निकला हुआ है उसमें विद्दु छेत्र कितिवरता चुंबकी छेत्र कितिवरता और 2V यहाँ पर दिख रही है यह क्या चीज़े एनोड और कैथोड के बीच में जो आरोपित भी भांतर है जो 10 किलो ओम से 10 किलो से 15 किलो के बीच में ओल्ट रहती है यदि इन सारी चीजों का मान यदि अपने को पता चल जाए तो उस इस्थिते में हम क्या कर सकते हैं इलेक्टान के विशिष्ट आवेस की गर्णा कर सकते हैं और ये जो मान निकलती है इलेक्टान का विशिष्ट आवेस तो यहाँ पर इस सुत्र में E by M का निर्धारन करना है यह मान निकाना है तो विद्दू छेत्र की तीवरता चुम्बकी छेत्र की तीवरता कैथोड और एनोट के भी जो आरोपित भी भानता रहे उन सब चीज का मान यदि ग्यात हो जाए तो हम E by M का मान निकाल सकते हैं और E by M का जो मान होती है जिसकों कहते हैं इलेक्टान का विशिष्ट आवेज E by M इसको जो मान होता है वो होती है एक दसमलाव साथ पाँच नौ गुनीत दस कगात ग्यारा इतनी प्राप्तर होती है जब यहाँ पर ये मान निकल जाएगी तो हम धर्ब्यमान का भी क्या कर सकते है निर्धारन कर सकते है तो इस तरीका से इलेक्टान के विशिष्ट आवेज ग्यात करने के लिए जेजे थामसन ने एक प्रायोगीक प्रदासन किया जिसमें इस तरीका से एक विसर्जन नली ली और elektran के विसिष्ट आवेस ग्यात किया जिसका मान 1.75 न गुनी 10 कगात 11 प्राप्त होती है ठीके तो ये था जे जे थांसन का प्रयोगीक प्रदरशन जिससे elektran के विसिष्ट आवेस ग्यात की जा सकती है अब यहाँ पर जो दूसरा जो वैज्ञानिक था जिसको हम कहते हैं आर ए मिलिकान उन्होंने क्या देखा कि विशिष्ट आवेस का निर्धारन तो हो गया लेकिन वास्तों में इलेक्टरान चुंकि हम कह रहें कि वह एक आवेसित कन होती है ठीक है ना तो उस पर आवेस का मा हुआ हम मिलिकान की तेल बुन्द विधी से आवेस का निरधारान तो इन्होंने भी एक प्रावगिक प्रदाशन किया और विद्दु छेत्रे की उपस्थिती में इन्होंने देखा विद्दु छेत्रे की उपस्थिती में आवेस का जमान होती है Q बराबर आवेस का जमान होती है इसृथ विद्द रेते है रेष़ एक मिलिकान ने एक थेलबुद लिया उस तेलबुद को क्या क्या किया अएक उपकरन होती उस उपकरन में उसको जब अमकारिकक बुद को गिराते 맞는हे तो उसका वेक कितना निकलता है और जिस पात्र में यहाँ पर उस बूंद को हम क्या करेंगे गिराएंगे ठीक है तो यहाँ पर क्या भरा रहता है एक लिक्विड भरा रहता है तो हम जानते हैं कि यदि कोई भी बूंद जो होती है यदि एक स्यान द्राव है जैसे स्यान का मतलब क्या होती है जैसे सहाथ ले लिया या ग्लिसरील ले लिया है ना तो इस प्रकार के द्रौ में यदि इस बूंद को जैसे एक छर्रे होती है ना उस छर्रे को हम क्या करेंगे गिराएंगे तो प्राराम्प में जैसे ही यह जो बूंद होगी इस स्यान द्र प्रदसन किया जिसमें विद्धु छेत्र की पस्थिती में आवेस का मान निकाने के लिए क्या सूत्र दिया 18 पाई इटा V1 प्लस V2 इंटू D बटे V और यहां पर क्या है इटा V1 अपान 2 रो माइना सिग्मा इंटू G का घात एक बटे 2 इस सूत्र के माध्यम से मिलिकान ने तेल की एक बुंद के लिए जो आवेस का जमान था उन्होंने निकाला क्यों बराबर 1.6 गुणी 10 का घात रिन 19 कुलाम इतना प्राप्त किया तो इस तरीके से उन्होंने बहुँश सारे बुंदों को लेकर के इस प्रयोग को किया तो सब बुंद ले लिया ठीक है और सब लेने के बाद भी उस प्रयोग को दोराया और दोराने के बाद में जितनी आवेस का जमान निकलता है उसका एक महत्तम समापर तक निकाला और महत्तम समापर तक निकानने के बाद देखा कि आवेस का मान कितनी निकली 1.6 गुणी 10 का घात रिन 19 कुलाम प्राप्त होती है अ पूर्ण गुनच के नाम से भी इसको जाना जा सकता है, ठीक है, तो यहाँ पर उन्होंने सिद्ध कर दिया, कि चाहे बुंद की मात्रा कितनी भी हो, सब बुंद ले, या एक बुंद ले, या छोटा सा एक कण ले, ठीक है, तब तेक जो इलेक्टान होगी, उसमें आवेस कमा कितना होगा, एक दसब्लश्चह गुनी10 का खातरिन, उन्नीस कुलाम ही प्राप्त होगी, इस से कम किसी भी इलेक्टान का आवेस नहीं हो सकता, ठीक है, तो इसमें एक प्रश्चन पूछा जा सकता है, कि क्या इलेक्टान का जो आवेस होती, उसका मान एक दसब्लश्चह गुनिद्रस का खातरिन 19 कुलाम से कम हो सकती है? नहीं, ठीक है? क्योंकि इस प्रयोग को दोराने के बाद ये पता चला कि इलेक्टरान कोई भी रहे, उसका आवेश कितना होगा? 1.6 गुनिद्रस का खातरिन 19 कुलाम प्राप्त होती है. तो इस तरीका से मिलिकान ने आवेश के निर्धारन करने के बाद उसमें कितना मानाता है, कितना कुलाम प्राप्त होती है, उसको यहाँ पर ग्याद किया. तो इस विदी का महत्व क्या है? जो मिलिकान की तिल बुन्द विदी है, उसका महत्व क्या है? तो सबसे पहला हम इसका महत्तों में देखे, महत्तों में यदि हम पहला बिंदू ले तो इलेक्टान के आवेश निर्धारन करने की सबसे सरल विदी है यह, मतलब इस से और सरल विदी कुछ नहीं है, ठीक है न, उन्होंने एक पात्र लिया, उस पात्र में क्या भरे, यहां पर एक श्यांद्राव भरे उसमें एक तेल की बूंद को एक इस्प्रे होती उस्प्रे के माध्यम से गिराते हैं और उसका वेग ज्याद करके उन्होंने एक सुत्र दिया और इस सुत्र के माध्यम से इलेक्टान का आवेज यहां पर धारन किया तो यहीं विधी क्या होती है इलेक्टरान के आवेज ग्यात करनी की सबसे सरल विदी है ठीक है दूसरा इसमें बिंदू हम ले सकते हैं जो एवेगेडो नंबर होती है उसका निर्धारन करते है एवेगेडो नंबर का निर्धारन एवेंगेट्रो नंबर करेदारन करने में इस विधी का उप्योग्या जाता है तो यहाँपर सुत्रे निकलती है एफ बराबर एन इ एफ बराबर एन इ Fortnite में जहाँपर एन जो दिख रही है इस कमान अपने को निकानना है तो यहाँपर क्या हो जागा एन एफ बटे ई प्राप्त होगी एफ कमान जो निकलता है वो होती है शन्वे हजार पांस साव कुलाम पर ग्राम तुल्यांग की भार ठीक है और ई का जमान होती जिसकों कहते हैं इलेक्टान का आवेस ये कितना होता है एक दसमला छे गुनित दसक घातरीन उन्नीज कुलाम प्राप्त होती है तो इस तरीका से यहाँ पर एवे गेट्रू नंबर का जो निर्धारन होगी तो उसको हम निकाल सकते हैं एन बराबर एफ कमान रखेंगे 96500 बटे एक दसमला छे गुनित दसक घातरीन उन्नीज जब इसको सरल किया जाएगा तो इवे गेट्रू जो नंबर निकलती है वह निकलती है एन कमान छे दसमला सुन्य दू तीन गुनित दसक घातरीन ये प्राप्त होती है तो वहाँ पर जो एक बुंद लिया गया था उ ठीक है यही है एवे गेट्रू नंबर कितनी आ रही है छे दसमला सुन्य दो तीन गुनित दसक घात तेईस इतनी प्राप्त होती है इसलिए यहाँ पर रखा गया है कि 96500 गुलाम पर ग्राम तुल्यांकी भार उसका जो मान कितना होगा उस बुंद का उसमें अनों की संख् जाके निर्धारन करने में भी इसका महत होती है तीसरा इसमें हम बिंदू ले सकते हैं तीसरा बिंदू है आवेस का क्वांटी करन अर्थात आवेस के क्वांटी करन को हम यदि हम सूत्र की रूप में लिखे तो इसको हम लिख सकते हैं क्यू बराबर एन ई तो आवेस की क्वांटी करन की परिभासा क्या होगी यहां पर एन का जो मान होगा सून्य वर्ण टू थ्री इस तरीका से हो सकती है और ई का मान हम जानते हैं एक दसमलद छे गुनित दस क गात रिन 19 कुलाम प्रापत होता है तो आवेस का जो मान होगा इलेक्ट्रान का पूर्ण गुनज होता है इलेक्ट्रान का क्या होगा पूर्ण गुनज पूर्ण गुनज मतलब यहां पर यदि हम एन के जगह में क्या रखे हैं वन टू थ्री रखें तो आवेस का मान कितना तो यहां पर यह एक क्या है इंटीजर नंबर है क्या है इंटीजर नंबर ठीक है तो इस तरीका से हम आवेस के क्वांटी करन में भी इसका महत्यों को समा सकते हैं ठीक इसमें इसको भी देख लेख़ए इसका महत्यों होती है तो इलेक्टान का द्रवमान कीसे ग्याद करेंगे इसको भी देख लेजीए ओथा जो महत्यों इसका इसका prac करने में इलेक्टान का द्रब्यमान ग्याद करने में इसका महत्त होती है तो इलेक्टान का द्रब्यमान हम कैसे ग्याद करेंगे चुंकि हम जानते हैं कि A, E जो इलेक्टान की द्रब्यमान होती है इसमें हम क्या करें यदि इलेक्टान के आवेस E और जो विशिष्ट आवेस E by A नि रीन 19 कुलाम और यहाँ पर E by M का मान कितना निकाला गया था 1.76 गुनित 10 कगात 11 ठीक है यदि इसको हम भाग देंगे यहाँ पर M E जिसको हम कहते हैं इलेक्टान का द्रभ्मान यह निकल जाएगी 9.1 इंटू 9.1 गुनित 10 कगात रीन 31 किलोग्राम प्राप्त होती है तो इस तरीका से इलेक्टान के जो द्रभ्मान होती उसकी निर्धारन करने में भी हम मिलिकान की जो तेल बुंद विदी उसका प्योग कर सकते हैं तो यह इसका महत्व जो होती है वह महत्व पूर्ण है कि सबसे सरल विदी है दूसरा क्या है कि एवेगवड्रो संख्या का निर्धारन कैसे किया जाता है इसमें हम कर सकते हैं और तिसरा बिंद्ध हम क्या ले सकते हैं कि आवेज की कौंटी करन क्या होती है? जिसको हम कहते हैं? इलेक्टरान की पूर्णगुनज होता है. इसको परवासित करने में इसको महत्वा लिख सकते हैं. और इलेक्टरान का जो दर्बमान कैसे ग्याद करते हैं? इसमें भी इस विधी का उपयोग किया जाता है. तो इस तरीका से हम तेल बुंद विधी के मादधन से इलेक्टान की जो आवेश होती उसको भी हम क्या कर सकते हैं ग्याद कर सकते हैं इसमें हम देखेंगे कि इलेक्टान ओल्ट क्या होता है अगला बिंदू है इलेक्टान ओल्ट और इसको इवी से प्रदसित किया जाता है इलेक्टान ओल्ट की परिभासे ज़िए हम देखें तो यहाँ पर इलेक्टान ओल्ट जो कन भातकी होती है चुंकि भातकी की अलग-अलग साका होती है तो कन भातकी के अंतरगत जो उर्जा की जो सबसे छोटी मातरक होती होता है इसको हम क्या करें, VB भानतर से त्वरित करें, VB भानतर से क्या करें, इसको त्वरित करें, त्वरित करने पर, प्राप्त उर्जा कितनी होगी? प्राप्त उर्जा EK काइनेटिक इनर्जी ये बराबर होगी EVK ठीके हैं अब यहाँ पर यह जो आवेस है वह आवेस क्या हो यदि एक इलेक्ट्रान हो तो एक इलेक्ट्रान को यदि हम VV भॉहांतर से त्वरित करें VV भॉहांतर का मतलब क्या है यदि हम एक ओल्ट की वहांतर से हम क्या करते हैं तो रित करते हैं तो वहाँ पर उर्जा कितनी प्राप्त होगी तो यह लिख सकते हैं कि यदि आवेस जो है क्या हो इलेक्ट्रान यदि आवेस इलेक्ट्रान हो तो यहाँ पर Q बराबर क्या हो जाएगी E बराबर इस कमान कितना होगा 1.6 गुनी 10 का घातरी 19 कुलाम और ओल्ट है तो ओल्ट भी भंतर लगा रहे हैं कितना लगा रहे हैं एक ओल्ट लगा रहे हैं ठीके तो यहाँ पर प्राप्त उर्जा कमान कितना हो जाएगा E के बराबर 1 1 इलेक्ट्रान ओल्ट 1 इलेक्ट्रान ओल्ट अका मतलब हुआ 1 और E कमान कितना है 1.6 गुनी 10 का घातरी 19 ठीके हैं और यहाँ पर विभंतर कितना लगा रहे हैं 1 ओल्ट लगा रहे हैं तो यहाँ पर अब उर्जा नहीं कर रहे हैं उर्जा की इकाई क्या होती है जूल होती है क्या होती है जूल तो यहाँ पर कितना निकला 1.6 गुनी 10 का घातरीन 19 जूल प्राप्त होती है ठीक है तो यहाँ पर 1 इलेक्टान ओल्टे में कितनी जूल हुआ 1.6 गुनी 10 का घातरीन 19 जूल प्राप्त होती है समझ में आ गया यहाँ पर confuse नहीं होना है क्योंकि वह 1.6 गुनी 10 का घातरिन 19 कुलाम यह क्या चीज है इलेक्टान का आवेस है जब हम उस आवेस को किस में बदले उर्जा में बदले तो कितना नहीं कर रहा है उसका मान 1.6 गुनी 10 का घातरिन 19 जूल प्राप्त होती है यहाँ पर मातरक क्या हो गई चेंज हो गई तो एक इलेक्टान ओल्ट में कितना मान होता है या उस उर्जा की मातरक कितनी है 1.6 गुनी 10 का घातरिन 19 जूल प्राप्त होती है ठीक है तो इस तरीका से इलेक्टान ओल्टे की परिभासओं को प्रभासित करते वे उसका मान जूल में कितनी होती ही ये ग्यात किया जा सकता है ठेक तो आज की अध्यन का हमारा जो मुख्य बिंदू था यही था कि जे जे थामसन की विशिष्ट आवेस ग्यात करने की जो विदी है मिलिकान की जो तेल बुंद विदी है उसके माध्यम से इलेक्टान का आवेस हमने कैसे ग्यात किया उसके द्रभमान करने धारन कैसे निकाला और इलेक्टान ओल्टे की क्या परिभासा होती है उसका मान कितना निकलती है इन सारी बिंदों के अधार पर आज चर्चा किया गया ठीक है, थैंक यू